पर एक्जम्बल यहां से सप्लाइ आ रहा है पोजिटिव सप्लाइ यह लगा है अपना लोड ठीक है और यहां पे मैं लगाता हूँ कलेक्टर बेस अबिकर और यह हो गया ग्राउट यहां पे नेगेटिटिव तो इसको मैं ऐसे बूल सकता हूँ यह NPN ट्रंगिश्टर है ठीक है तो मैं इसको इज़र ऐसे लगाता हूँ यहां फिर कलेक्टर बेस अबिकर और लोड और इसके बाद मैं ग्राउट यह भी NPN है तो रोग चीजे तो एक ही होई ना इसको बोलोगे यह नेगेटिव की ओर लगता है तो यहां पी यह भी नेगेटिव की ओर लगता है ना क्योंकि यह लाइन कौन सी है आगे नेगेटिव वार ल लगा सकते हो लोड के बाद में भी लगा सकते हो लोड के पैरे भी लगा सकते हो इसका कोई नियम नहीं है कि नेगेटिव में सुट लगाओ यह पोजिटिव में लगाओ तो ऐसे करोगे तो यहां पे NPN फ्रांटिस्टर में कलेक्टर से हमेसा पोजिटिव इंपूट होता तो चाहे ऐसे लगाओ, चाहे ऐसे लगाओ, लेकिन नियम नहीं बता, नियम एक ही रहा, यहाँ पे positive को drive करवाने के लिए collector, और A meter से दी जा गया, negative, तो NPN transistor में ये बोला जाएगा, जबकि PNT में क्या करेंगे, PNT में जो है, A meter में से, हम देते हैं positive से बेस और collector, collector में से आउट निकलेगा, तो collector लगेगा negative की हुआ, यह अपना load, तो यह हुआ positive हुआ, यह negative, तो यह transistor के लाएगा, PNT, उसके जैसे ही, load के ले लगा दो, transistor बैसे ही लगेगा, A meter, base, collector, तो यह काम कैसे करता है, तो base जो अपना काम करता है, पानी के नल में बीच हो जो पॉक आता है, यह पॉक के जैसे काम करेगा, यह क्या करेगा, पॉक जब बंद है, तब supply नहीं जाएगा, यानि कि reverse bias, तेकि जब आप पॉक को on करते हो, तब बन जाता है, इसके अंदर, कि अगर यह NPN material है, तो P पे लगने वाला, यानि कि on करने वाला signal होगा, पॉसेटिव, और यहां पे, अपना PNP है, तो इदर लगेगा, नेगे, तो इदर नेगेटिव देने से, यह forward bias बनेगा, और अगर आपका transistor NPN है, तो base के उपर, positive supply देने से, यह forward bias बनेगा, तो transistor लगाया जाता है, by default, इसके लिए off रखने के लिए, load को off रखने के लिए, जब हम base के उपर signal दे, यानि कि trigger voltage दे, तब ही वो base चालो होगा, दूसरी कि यहाँ पर जो voltage हम देते है, इस voltage और इस voltage के बीच में कोई सबंद नहीं, यानि कि दोनों मेंसे, दोनों का supply, separate है, दोनों का circuit separate है, इसका supply है, अलग है, और यह अनम्दीन लोड़ वाला सब्लय अलग है, तो यहाँ पर NPN और PNP, दोनों मेंसे कोई भी transistor इनोस करके, आप voltage को drive करवा सकते है, अभी इसी चीज़ को हम लोग SMPS के अंदर यूस करते हैं, SMPS के अंदर यूस करके क्या करिए, तो हम इस transistor के द्वारा दो क्रिया करवा सकते हैं, एक तो है switch on, पर दूसरा switching, एक है, switch on, पर दूसरा आएगा switching, यह दो क्रिया हम करवाएगे, तो switch on के अंदर load continuous चालो रहेगा और switching के अंदर क्या होता है तो switching के अंदर देखते हैं अभी हमारी जरूरत अलग अलग है जैसे कि 230 वल्ट का supply हमें electricity board हमें देखी है ठीक है तो हमारा 230 वल्ट का supply है 3 ampere का input के साथ है electricity board सा है अभी मेरा कोई instrument ऐसा है पर example अपना laptop उसको 1913 ampere चाहिए ठीक है तो यहाँ पे देखो 230 वल्ट की संख्या हमारी जरूरत की हिसाब से यहाँ प्लस माइनस होती है तो अलग-अलग instrument अलग-अलग ampere लेती है तो यहाँ पे इस क्रिया को करने के लिए हमें करवाना पड़ेगा स्विचिंग क्रिया NTC के दवारा हम लोग क्या करते थे spike को रोकते थे यहाँ पे आपको spike बनाना बार-बार spike में बेजिकली होता यह है यहाँ से आपने positive supply यहाँ से negative supply जब आप spike करते हो यानि कि जब आप इसको on करते हो तब यह बन जाता है forward bias conventional current की theory के इसाब से positive to negative जैसे ही आप negative देते हो यह हो जाता है reverse bias फिट से बनता है forward फिट से बनता है reverse तो इसका जो hurts है उसके हिसाब से हम लोग forward and reverse की kriya जो है उसको हम क्या कर सकते हैं उसकी संख्या जानि कि forward and reverse bias की जो संख्या है वो हम manage कर सकते हैं किस के दोरा? hurts इदर के hurts के दोरा तो यहाँ पे तो आएगा pure DC, smooth DC है ठीक है? जैसे आप forward करते हो यह positive signal छोड़ेगा अभी switch on होके off बता है तब electron कैसे आएगे? 0 से लेके 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 अभी दे कोई क्या हो गया? AC cycle जैसे frequency बन गई? जो हमारे पास में पहले कैसी थी? half rectification वाला DC यहाँ पे बनता रहेगा जब यह यहाँ पे off होगा यानि कि यह reverse bias है तो सप्लाइज बन तो आदी सेकंड के लिए बन फिर से जब यह on किया तो फिर से forward bias इस लाइज की तो यह फिर से बन गई समझा है? यह क्या किया आँने? DC supply में से फिर से ने इसको AC में convert कर रख किया अब यह cycle जीरो से लेके अब क्यों हो रही है? क्योंकि जब आप forward bias करते हो दर्वाज जब बुलता है तब एक साथ में 500 आदमी नहीं चले जाते हैं तो पहले क्या करते हैं? 10, 15, 20, 25 करके आदमी जाते हैं? तो इस current यह बन गई अपनी AC cycle जैसी frequency अभी इसके साथ में में दूसरा transistor ऐसे लगाता हूँ CB वो भी NPN ही है ये भी NPN है इसके ओपन मैं negative supply देता हूँ क्योंकि हमने बोला के NPN transistor में E negative के ओपन negative दिया जाता है collector को मैं जोड देता हूँ इसके अंदर इस line में अभी होगा क्या? देखो ये base जो है जब यहाँ पे positive चलता है तब हम यहाँ पे negative चलाएंगे यानि ये transistor off तो अभी इससे होगा ये यहाँ पे full rectification होगा negative सबदा है ना ये negative है ना negative करेंगा तो हमने इसको फिर से बना दिया BC में से AC BC में से AC लेकिन ये AC कैसा होगा? हमें जो ज़रूरत है उस तरका अभी समझो मुझे ampere level बढ़ाना है क्या करना है? ampere level बढ़ाना है hertz वही के वही रखना है तो ampere level बढ़ाना है ampere level को बढ़ाना है यानि कि हमने उसकी व्याख्या क्या देखी थी? तो इसके दुआरा हम लोग क्या कर सकते हैं? switching kriya को हम control कर सकते हैं इतनी switching हाए यानि कि switching kriya के अंदर क्या करना है? यहां पे watt और ampere नहीं बढ़ाना है यहां में भी cycle की संख्या बढ़ानी और बढ़ानी है hertz बढ़ानी है hertz बढ़ानी है AC आएगा, hertz के अंदर AC आएगा hertz का मत बढ़ानी है DC हो गई नहीं DC में hertz होता ही नहीं ठिक यहां पे हम लोगों ने AC सप्लाइब देखे Walton level तो एक समान है लेकिन cycle जाए यानि कि मैं इस switch को on-off on-off करता हूँ तो यह on-off की जो क्रिया है मैं जितनी जलती फास्ट करूंगा उतना ज्यादा spike बनेगा और जितना ज्यादा spike बनेगा उतना ही आपका जो बल्व है वो खराब होने के चांशित बढ़ जाएंगे तो reason क्या है? बल्व के ओपर क्या जाता है? Spike तो वो स्पाइक हम लोग यहां पर खड़ा कर रहे हैं बार बार अभी जो यह एसी सप्लाइए विरी वो हमें जो ज़रूरत है उस तरह की में तो इलेक्रिसी दी बॉर्ड ने हमें दी थी 230 वर्ड सी 50 60 ख्रिक्वंसी लेकिन यहां पर आके क्या हुआ अपने हर्ड भी अपने इस पर पुरा यहां पर भी ट्रॉइंग करते हैं और ट्रंजिस्टरों के दुआरा हम लोगों ने क्या करवाय उसको देखते हैं यहां पर हम दे लिया फेस यह है निट्रल यह आ गया NDC यहां पर आ गया Qs अब यह देखे जाएगा LINE FILTER पार्ट बोलते जाओ उस तरीके से लगाते जाते हैं यहां पनमाची फ्रिक्वेंसियों को निकालने के लिए इसके बाद में आ गया अभी मुझे नेगेटिव वाली सर की नुआ पर बनानी है उपर में नेगेटिव वाली लाइन लोगा नी अभी इस लाइन के अंदर क्या आएगा नेगेटिव इस तरफ में नेगेटिव और यहां पर पॉजिटिव यहां पर मैं लगा देता हूं के विस्टर जिसका काम है बी-सी सप्लाइब को फ्रोर कर लेना और फिल्टर करना फिल्टर क्या करना है इसी साइकल अगर आजाए जाए तरफ में दूसरा करना है उसको स्मूध बनाना यहां पर आउप हो निगनने वाला सप्लाइँ एसे होगा स्वारीगaron जैनि क्यां में ल şekilde हाइव को यहां पर एिस तरह का इसी सपं़्लाइब की लाइन में हैए फेज की लाइन है यहां पर होगा इधर आगे आने के बाद ये बन जाता है स्मूध डीसी तो ये स्मूध डीसी माइनस वाद अभी हम यहाँ पर लगाते हैं ट्रांजिस्टर तो ये ट्रांजिस्टर हम NPA यूज करते हैं तो ए मीटर में सप्लाई लगाएंगे बेस यहां पर नीचे लगाता हूँ सप्लाई कहां जाएगा ए मीटर टू कलेक्टर बेस क्या है स्विचिंग वहां पर नहीं जाएगा और वहां पर जाने के लिए मैंने आपको बताया है वैसे हाई रेजिस्टर हम यहां पर खड़ा कर देंगे तो बेस की सर्कित में मैं आपको सम्झाओंगा अभी हम लोग फोकस करते हैं ए मीटर टू कलेक्टर कैसे सप्लाई जाता है बेस का सर्कित कैसे बनेगा वो जब ट्रांसफर्मर हमारा चालू उड़गा उसके बार में मैं आपको सम्झाओंगा तो यहां पे अभी आपको मालू मैं ही ए मीटर टू कलेक्टर सप्लाई देखे ए मीटर में बाहर निकालना है इसका नेगेटिव का सप्लाई ए मीटर में डालके करेक्टर में लग करना है अभी यह दोनों के बीच को हम जोड़के बना देता है अभी देखो क्या होता है यहां पे जब मैं करता हूं तब यह बेस ओप रहेगा वाइडिपर्ट ट तो यह पोड़ेटिव सप्लाई अभी यहां पे जाएगा नहीं लेकिन जब मैंने यहां पे पोड़ेटिव दिया तो ए मीटर में से नेगेटिव सिंगनल निकलेगा अभी नेगेटिव सिंगनल यहां पे आया है तो इधर एलाउग है नहीं क्योंकि निवर्स बायास में ह ठीक है, क्या है, इस इसको जाने का रास्ता यही बसता है, किस सपलाइगों, नगेटिव वाले, तो यह साइकल बन गई यह, इसके तुरंद बाद में मैं यहां से कर देता हूं, पोजेटूट और यह बन जाता है, नगेटिव, तो जब यह ट्रांजिस्टर ओन था तब यह अभी यह ट्रांजिस्टर ओन हुआ, और यह ट्रांजिस्टर ओफट दिया, तो होगा क्या, पोजेटिव सप्लाइग के लिए बनेगा प्रवर बारस, तो ए मीटर में से कलेक्टर में से सप्लाइग निकला, अभी इधर जाएगा, नहीं, जाएगा तो भी, इसके लिए र मिला था, हमने फिर से यही बना दिया, लेकिन इसमें और इसमें क्या प्रवर बहुत सारा प्रवर यह होगा, एसी, मिक्सिंग वाग, दूसरी चीए, एक स्टांडर्ड सप्लाइग है, दोसो तीस वाल टीन एम्पर का फॉर एक्जंबल सप्लाइग, ठीक है, यहाँ पर हम बोल सकते हैं इसको प्यॉर एसी, प्लस आपकी जो जरूरत है, उसके हिसाथ से बना हुआ है, इसके हिसाथ से बनाना है, इसके हिसाथ से बनाना है, तो हर एक SMPS के अंदर हम लोग decide करते हैं, हमारा PCD decide करेगा, आपको जो चीज़ चाहिए वो आउपूट आपको बना के दे तो यह आउपूट बनाने के लिए, बेस का सरकीट जो है, वो काम करता है, तो बेस का सरकीट कैसे काम करता है, तो बेस का सरकीट एक EXCELATOR के जैसा काम करता है, जैसे कि आप स्कूटर को चालू करते हो, लेकिन आपको अगर स्पीड चाहिए, तो स्पीड के अनुसर आप EXCEL कि यहां से जो पूट निकला वो लगने वाला है अभी हमारे लोड इसके बारे में हमें पढ़ना बाकी है तो इसको अभी छोड़ आगे आने वाला है दूसरा लोड अभी इसका कनेक्शन ओपन रखेंगे तो काम करेंगा ही निक चाहे जितना भी एसी बना ओले कि इसको कनेक करेंगे तो जोड़ना पड़ेगा तो इधर लगा देते हैं एक कैपेशिटर का काम है एसी को अपने अंदर से पास करना डी सी को रोखना तो यहां पर एसी पास कर देगा और इस एसी को मैं जोड़ देता हूँ यहाँ बेर, अब इस क्यापेसिटर का काम गया है, इसी को अपने अंदर से पास कर दे रहा, बी-सी को रोखना, यह इसी प्राइमरी सर्कृत, करेगा, दूसरी हमने पूरी साइटल कंप्लेट की, और यह है SMPS की प्राइमरी सर्कृत, SMPS की अंदर दो सर्कृत है, एक है प्राइमरी और दूसरा है साइटल, दूसरी पीर यह भी ध्यान में रखो, यह जो पूरा है function, यह पूरा function, हमारे desktop motherboard में वियरभी section में होने वाद है, इस क्रिया के दवरा हमने क्या करवाया, switching क्रिया करवाके, हमारी जरूरत के हिसाब से हमने, हर्ट बनाएं, एंपर बनाएं और वाद बनाएं, तीनों चीजे बनाएं, हमारी जरूरत के इसाब से, उसको कैसे क्रवाया, switching की क्रिया से, तो switching की क्रिया से हम लोग अलग अलग तरह के वाद बनाएंगे, switching क्रिया से हम लोग अलग अलग तरह के वाद बनाएंगे, इस चीज़ पेपर ड्राइंग में लेगो